हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे दोस्तों। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, राजस्थान की भर्तियों को लेकर एक नया अपडेट जारी हुआ है। उसके अंदर क्या है कि कई विशिष्ट गणों ने राजस्थान की जो परीक्षाएँ हैं, उनके जो बोर्ड हैं, उनके साथ मिलकर बैठक की है और उन्होंने कुछ जानकारियां जो है वो ऑफिशियली अपलोड की हैं। तो वो क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के डाउट्स आए थे कल मेरे पास कि सर अभी अभी एक न्यूज़ आई है कि परीक्षा की तिथि में बदलाव किए गए हैं, तो वो क्या है उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। मेनली जो है पटवार परीक्षा पर और सभी प्रकार की जो परीक्षाएं राजस्थान में थी उनके ऊपर क्या-क्या बदलाव किए गए हैं और सभी परीक्षाओं की महत्वपूर्ण जानकारी जैसे कि लैब टेक्नीशियन, ईसीजी, radiographer, इनके अंदर भी कुछ ना कुछ बदलाव किए गए हैं, चाहे वो ज्वाइनिंग को लेकर हो चाहे वो परीक्षाओं को लेकर हो, ठीक है ना। तो इन परीक्षाओं के अंदर जो बदलाव किए गए हैं दोस्तों, वो क्यों किए गए हैं और कैसे किए गए हैं और क्या-क्या वो बदलाव किए गए हैं, वो हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना दोस्तों, बिल्कुल एक एक पॉइंट मैं आपको ऑफिशियली तरीके से बताऊंगा, तो ध्यान से देखिए दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको दो नोटिस दिखाऊंगा और आपको वहीं पे बात क्लियर हो जाएगी। यहाँ पे देखिए इसमें क्या कहा गया है। उपेन यादव जो है आपको पता है कौन है। उपेन यादव ने अभी अभी जो है, दो दिन पहले जो क्या है एक अपलोड डाली थी, पोस्ट डाली थी कि radiographer भर्ती का परिणाम, अभी हाल ही में क्या है radiographer का जो एग्जाम हुआ था उसकी भर्ती का परिणाम जारी करवाने, लैब टेक्नीशियन भर्ती में बचे पदों का परिणाम जारी करवाने तथा पटवारी परीक्षा तिथि, जयन, ईसीजी भर्ती सहित अन्य कई मांगों को लेकर चेयरमैन हरिप्रसाद जी से मुलाकात की। अभी आपको पता है आरएसएमएसएसबी का चेयरमैन जो बने हैं वो कौन है, हरिप्रसाद जी, ठीक है ना, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं, उनसे उपेन यादव ने मुलाकात की, ठीक है ना, जिसके अंदर मुलाकात के जो अहम विषय थे वो थे radiographer भर्ती का परिणाम जारी करवाने का, यानी कि radiographer जो भर्ती हुई थी उसके, उसका जो रिजल्ट है उसको लाने का, फिर लैब टेक्नीशियन भर्ती में बचे हुए पदों का परिणाम जारी करवाने का, जैसे लैब टेक्नीशियन में पहले पदों की तो आ गई थी परीक्षा परिणाम तिथि है ना, लेकिन बाकी जो बचे हुए थे उसके परिणाम जारी करवाने का, फिर पटवारी परीक्षा तिथि को लेकर घोषणा करने के लिए और जयन ईसीजी भर्ती सहित अन्य कई मांगों को लेकर वो हरिप्रसाद जी से मुलाकात उन्होंने की थी। अब उन्होंने क्या कहा है, जो हरिप्रसाद जी शर्मा है उन्होंने ये कहा है कि radiographer भर्ती का जो परिणाम है वो 10 से 15 दिन के अंदर जारी हो जाएगा, ठीक है ना, 10 से 15 दिन के अंदर जारी हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको नोट करने वाली बात यह है दोस्तों कि 10 से 15 दिन तक का वेट कीजिए। जिन लोगों ने radiographer का एग्जाम दिया था उनके एग्जाम का जो रिजल्ट है, जो उसकी जो परीक्षा का जो परिणाम है वो आपका 10 से 15 दिन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि अपने यूं कह सकते हैं कि आपको अप्रैल माह में ही आपको रिजल्ट जो है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना।
बाकी जो है, जैसे कि पटवारी परीक्षा तिथि है, जे एन ई सी जी है, ठीक है ना, और इनके जो लैब टेक्नीशियन है इनका जो परीक्षा परिणाम है वो भी जल्दी घोषित हो जाएगा, ऐसी सूचना जो है वो बोर्ड के चेयरमैन हरिप्रसाद जी ने दी है, ठीक है ना। ये तो था इनका पहला नोटिस। दूसरा नोटिस मैं आपको बताता हूँ, जो यहाँ पे देखो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये रहा, ये भी किसका है ऑफिशियल नोटिस, उपेन यादव, ठीक है ना। आप देख सकते हो उपेन यादव का ऑफिशियल नोटिस है। इसके अंदर क्या कहा गया है कि एसीजी जेएन भर्ती का भी परिणाम इसी महीने में जारी हो जाएगा। जो ईसीजी और जेएन के जो एग्जाम जिन्होंने दिए थे उनका जो परीक्षा परिणाम है वो भी इसी महीने में जारी हो जाएगा, मतलब वो भी आपका जो है वो अप्रैल माह में जारी हो जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा पटवारी परीक्षा, अब आप लोगों के लिए एक शॉकिंग न्यूज है, पटवारी भर्ती की परीक्षा अब जून में नहीं होगी, यानी कि जो पटवारी की जो परीक्षा है वो अब जून में नहीं होगी, बल्कि उसको पोस्टपोन कर दिया गया है और वो परीक्षा जो है वो आपकी जुलाई या अगस्त में होना प्रस्तावित है, यानी कि वो परीक्षा आपकी या तो जुलाई में होगी या फिर वो परीक्षा आपकी अगस्त में होगी। तो जून का तो अभी तक यहाँ पे कोई भी चांस नहीं है, तो जून तो आप काट दो कि जून में पटवारी की परीक्षा होने के चांसेस हैं। आगे इसके अंदर फिर भी कोई अपडेट होता है तो मैं आपको ऑफिशियली न्यूज़ दे दूंगा, ठीक है ना। लेकिन अभी तक जो है, जो बोर्ड की तरफ से जो सूचना आई है वो ये है कि पटवारी भर्ती की परीक्षा अब जून में नहीं होगी, जुलाई अगस्त में होगी, यानी कि आज से ठीक दो महीने के बाद या तीन महीने के बाद जैसा भी पॉसिबल हो पाएगा बोर्ड जो है वो आपकी परीक्षाओं को कंडक्ट करवाएगा। अब है अन्य कई भर्तियों को लेकर भी वार्ता हुई, जो मैं विस्तृत रूप से वीडियो के माध्यम से आप लोगों को अवगत करा दूंगा। उपेन्द्र यादव जी ने कहा है कि अन्य जो भर्तियां हैं जैसे कि सब इंस्पेक्टर, vanrakshak, vanpal, gram sewak इत्यादि जो भी भर्तियां हैं उसको लेकर के भी उनके बीच वार्ता हुई, यानी कि बोर्ड मेंबर्स के बीच में मुलाकात हुई और उन्होंने उनको जानकारी दी है, जो कि अभी उपेन्द्र यादव जी ने अपलोड नहीं की है। जैसे ही वो अपलोड करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि क्या-क्या जानकारी है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है ना। जैसे मैंने इस वीडियो में बता दिया आपको, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को डाउट आए थे कि सर नोटिस तो हमें मिल गया लेकिन इसका मतलब क्या है वो आप जरा समझा दो। तो वो मतलब समझाने के लिए मैं ये जो वीडियो है वो बना रहा हूँ दोस्तों, कि इसका मतलब यही है कि पटवारी की परीक्षा जुलाई या अगस्त में मान के चलो, बाकी जो परीक्षाएं हैं वो उससे आगे होगी, जैसे Vanpal vanrakshak है वो आगे होने के चांसेस हैं। तो आप लोग क्या है बस तैयारी करते रहिए दोस्तों, परीक्षाएं जब होगी तब देखी जाएगी। अभी क्या है बोर्ड थोड़ा सा बिजी चल रहा है, उथल पुथल चल रही है बोर्ड के अंदर, और कुछ वो जो क्या है ई डब्ल्यू एस आरक्षण की वजह से जो है एग्जाम लेट हो गए थे, आपको पता है, है ना। ई डब्ल्यू एस जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो होते हैं उनके जो आरक्षण है उसकी वजह से एग्जाम जो है वो लेट हो गए थे, ठीक है दोस्तों। तो कैसी लगी वीडियो, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप आप ज्वाइन कर लो, ऐसी ऑफिशियल न्यूज़ मैं व्हाट्सएप पे भी आपको देता रहूंगा। इसके अलावा आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, नीचे हेल्पलाइन आपको दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। चैनल पे प्लेलिस्ट है, आप देखते रहिए। जो लोग गवर्नमेंट exams की तैयारी कर रहे हैं, मैथ पढ़ना चाह रहे हैं, साइंस पढ़ना चाह रहे हैं, उस चैनल की प्लेलिस्टों को देखते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट आपका जरूर आना चाहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।